पागत है आपका लखनव से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे राजधानी के शक्ति भवन का घिराव हो रहा है रिन्यूरल एनर्जी असोसियेशन के बेंडरों ने घिराव किया है सोलर प्लांट की सबसीडी का भुकतान अभी तक रही हुआ जिसको लेकर ये पूरा प्रदर्शन जो ही चल रहा है भुकतान नहोने पर बड़े प्रदर्शन का ऐलान भी कर दिया है शक्ति भवन के बाहर रिन्यूरल एनर्जी असोसियेशन के बेंडरों ने जिन्होंने साफ तर पर कहा कि सोलर पैनल के लिए जो सबसिडी सरकार के द्वारा दी जानी थी उसका भुकतान नहीं हुआ है जिसको लेकर उन्हें बड़ा खामयाजा भुगतना परड़ा है शिवा हमाई सायोगी हमाई साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं शिवा रिन्यूवल एनर्जी असोसियेशन के वेंडर्स जो है वो और और उन्हों ने एक शिकायत यहां पर लेकर वो पहुचे हैं कि सोलर प्लांट की सबसिडी का भुकता नहीं हुआ है तमाम चाहिए शिवा लेना चाहेंगे आपसे देखे हिना ये वो लोग हैं जिन्होंने उसर प्रदेश के अलग-अलग दिलों में सोलर प्लांट का काम किया है लोगों तो जरों में सोलर प्लांट लगाया है कई केवियों के लेकिन आरोब यही है कि उर्जा विभाद जो नोडल अफसर साज नोडल एजिंसी थी इस पूरे मामले में सोलर प्लांट को लेकर के उन्होंने तक्रीबन 71 वेंडरों का दो साथ से बुकतार नहीं किया और ये राशी बढ़कर के 70 क्रोर रुपए की हो गई है लेहादा इसी बात को लेकर के उन्होंने कई बार यूपी सीचल के उपर एक पड़ाकर्द है आई पुलाता हो कि 70 क्रोर रुपए जो अब तक दो साल में बुकतार नहीं हो पाया है वो आखर कर किसी वज़े से फसा हुआ है एक उन्हों इस बीड़ी के आने वाले समय में अगर इस राशी का बुकतार नहीं हुआ अगर दिवाली से पहले इनको अगर बुकतार नाशी नहीं बिली तो इन लोक की दिवाली बेकार चली जाएगी और इस पर बड़ा एलान का भी प्रदेश्चत किया है और वेंडरों का साफ़ दॉर से कहना है कि इवजाजी जल्स रिजल्स मिलनी चाहिए और यूपी पीस्टील और यूपी नेडा है जो इस पुरे मामले नोडल अइजिंसी बढाए गई है इसकी पुरे मामले की आई लेविल जाच होनी चाहिए शिव क्या अभी तक वज़ा नहीं पता चल पाई है क्या वज़ा है कि इतनी बड़ी रकम का अभी तक बुकतान नहीं हुआ है पूरे मामले की जाज भी जाज बिल्कुल तबाम जानकारियों के लिए शुक्रिया आपका